पंदरा जून तक जाजपूर करके चारशीट दार्ज करने की बात कही है करेंगे ता दिया था बाचीत के लिए बहुत अच्छे बातावरण में सकारात्मक बाचीत बहुत समवेदनशील मुद्दे पर हुई है और लगबग 6 गेंटे 40 बैठक में जिन मुद्दों पर चर्चा हुई उसमें जो आरोप लगाए गए है उन आरोपों की जांच पूरी करके पंदरा जून तक चारशीट दायर की जाए और रेस्लिंग फेडरेशन ओफ इंडिया का चुनाव 30 जून तक किया जाए इंटर्नल कम्प्लेंट कमेटी रेस्लिंग फेडरेशन की बनाई जाए और उसकी अध्यक्षता कोई महिला करे जब तक रेस्लिंग फेडरेशन ओफ इंडिया के चुनाव नहीं होते तब तक आई यूए की अध्यक्षता कमेटी पर दो कोचिस का नाम प्रस्तावित किया गया है उसका तक टेकनिकल भी उसमें दिखते हैं बहुत आती इसलिए सुझाव दिये गये हैं कि दो कोचिस को उसके ओपर रखा जाए उसका मेटी में और जब रेस्लिंग फेडरेशन ओफ इंडिया के चुनाव हो वे एक अच्छी फेडरेशन के रूप में चले अच्छे पदादिकारी उसके चुनके आए उसके लिए खिलाडियों से राश् निवर्तमान अध्यक्ष ब्रिजबोशन सिंग जिनकी तीन टम पूरी हुई है वो और उनसे संबंदित लोग उसमें चुनकर ना आए इस तरह कि उनकी मांग थी जो महिला खिलाडियों को या बाकी खिलाडियों अवश्यक्ता औनुजार सेक्योरिटी उनको मिले जिन खिलाडियों के या अखाडों के या अकेडमिस के या कोचिस के खिलाफ मुकदमे हैं उन मुकदमों को वापिस लेने की मांग की है ताकि उस पे कोई कानून या पुलिस के कारवाई ना की जा सके और खिलाडियों ने कहा है कि वो चाहते हैं कि पंदरा जून तक चारशीट दायर हो और वो भी अपना कोई भी इस पर परदर्शन या उनसे जुड़े हुए कोई भी समर्थर के हैं वो भी कोई परदर्शन नहीं करेंगे और उन सबको भी इस बाचित से अवगत कराएंग उन सबको अपनी जाके बाचित देवराशीएं जिस सरकार ने कितनी मांगे मानी हैं यह सारी बाते ही हमारी आमसहमती से हुई हैं उनके सुझावते की यह करना चाहिए मांगें भी सुझाव भी आप इसको किसी रूप में लेना चाहें और सरकार ने बड़े खुले मन के साथ सभी विश्यों पर पहले भी और अब भी गंबीरता से बातचीत भी की है और इन बातों पर क्योंकि अभी सभी प्लेयर्स ने भी और कोचिस भी जो आये थे और उनके साथ जो बाकी सदस्य आये थे उन्होंने बहुत पॉजिटिव बातचीत की है और बड़ा बीडबनी के उश्ण का रहा सेगा बनावा है सर बहुत बड़ा मुझा